Hello friends, welcome again to Dhan Mantra channel. दोस्तों, यस बैंक ने बहुत ही बोल्ड एंड ब्यूटीफुल जेस्चर दिखाया है। आपने देखा होगा कि उन्होंने जो सितंबर थर्टियथ तक की फिगर्स हैं वो बीएसई को फाइलिंग कर रही हैं। मैंने इसको ब्यूटीफुल जेस्चर इसलिए बोला है कि देखिए, कोई भी चीज़ जब आप बोलते हैं और उसको करते हैं तो we call it a beautiful gesture. Yes bank ने चीज़ों को बड़े ही, जो न्यू मैनेजमेंट है यस बैंक का, उन्होंने बड़े ही क्रिस्टल क्लियर साफ तरीके से सब चीज़ दूध का दूध और पानी का पानी करते हुए पब्लिक के डोमेन में और जितने यस बैंक के एग्जिस्टिंग और पोटेंशियल इन्वेस्टर हैं उनको सारी चीज़ें एक ब्यूटीफुल जेस्चर के तहत बीएसई की फाइलिंग की तरह उन्होंने रिज़ल्ट आने से पहले सितंबर की जो फिगर्स है वो डिस्क्लोज़ करी है। देखिए, ये एक बोल्ड स्टेप इसलिए है कि देखिए इसमें कोई मैनिपुलेशंस नहीं है, कंपनी को अपने आप पे भरोसा है and this kinds of filing in advance before the upcoming quarter result I will term it as a very bold gesture. दोस्तों, समीर अरोड़ा हैं जो हेलियोस कैपिटल के प्रमोटर्स हैं, सिंगापुर बेस्ड हैं, उनका मैं आज इंटरव्यू देख रहा था C N B C T V eighteen पर। He was bullish only on the banking sector और उनका ये कहना था कि अगर आप देखेंगे तो बैंकिंग ही सेक्टर है जिसने कोविड के पीरियड में एक रियल डिस्काउंट पे अपनी प्राइसिंग दिखाई है। उनके कहने का मतलब ये था कि बाकी जो सेक्टर्स हैं उनमें जो रिकवरी आई है वो कोविड की सिचुएशन को डिस्काउंट नहीं करते हैं, बट जो बैंकिंग सेक्टर के शेयर हैं वो उनमें काफ़ी फॉल दिखा हुआ है और भविष्य में उनका कहना है कि आने वाले दो तीन सालों में आपको बैंकिंग सेक्टर में सबसे ज़्यादा रिकवरी दिखेगी और बैंकिंग शेयरों में ही इज़ वेरी बुलिश। सो दोस्तों, let's come to the point. देखिए, यस बैंक ने जो सितंबर थर्टी तक की फाइलिंग करी है उसको फिगर्स को जो आप देखेंगे तो उसमें वही चीज़ें आ रही हैं जो उन्होंने अभी तक हमारे जो सीईओ साहब के डिफरेंट इंटरव्यूज़ में झलकता था, तो वो फिगर में भी वो चीज़ें दिख रही हैं। तो दोस्तों, जो लोन्स एंड एडवांसेस हैं जिससे जिसको हम लोग एसेट साइड में लेते हैं बैंकिंग के टर्म्स में, उसमें देखिए डेढ़ परसेंट का क्यू ऑन क्यू ग्रोथ आया है। ये ज़्यादा नहीं है क्योंकि देखिए अभी इकोनॉमी में ही इशू चल रहा है कोविड के समय में, तो अगर ये फ्लैट भी है तो इस it can be termed as a encouraging thing. But दोस्तों, अगर आपने एक चीज़ नोट करी हो कि जो रिटेल सेगमेंट को इन्होंने लोन दिए हैं उसमें एक ज़बरदस्त उछाल आया है। ये फिगर देखिए मार्च थर्टी वन ट्वेंटी ट्वेंटी को तीन हज़ार अठहत्तर करोड़ था और जून थर्टी को ये सिर्फ 424 करोड़ था, लेकिन सितंबर थर्टी को ये फिगर जो है करीब 3800 करोड़ दिख रहा है। देखिए, होलसेल बैंकिंग से हटकर जो नया मैनेजमेंट है वो रिटेल बैंकिंग पे ज़्यादा ध्यान दे रहा है। देखिए, रिटेल बैंकिंग लेस रिस्की होता है और इसमें जो अर्निंग का पोटेंशियल होता है, जो निम्स होते हैं, वो इसमें ज़्यादा आते हैं। दोस्तों, लायबिलिटी साइड में देखें तो डिपॉजिट ग्रोथ बहुत ही ज़बरदस्त डिपॉजिट ग्रोथ दिख रहा है। क्यू एन क्यू में लगभग 15.7 परसेंट का है और अगर आप इसको हाफ ईयरली बेसिस पे देखेंगे तो इस almost 30 percent. So where here we can give 10 out of 10। दोस्तों, डिपॉजिट भी कि अगर आप डिफरेंट वेरिएंट्स को देखेंगे तो जो आ, इनके सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स होते हैं, खासकर जो बड़े डिपॉजिट्स आते हैं जिस पे आप थोड़ा सा इंटरेस्ट ज़्यादा देते हैं, उसमें आपको क्वार्टर टू क्वार्टर डिग्रोथ दिख रहा है। देखिए, this is not a very serious figure, क्योंकि इसका मतलब ये है कि कंपनी जो हाई इंटरेस्ट रेट वाले डिपॉजिट हैं उनको डिस्करेज कर रही है। काजा फ्रंट में एब्सोल्यूट टर्म्स में तो आपको ग्रोथ दिखेगा, लेकिन परसेंटेज टर्म में थोड़ा सा डिग्रोथ है। यहाँ पे यस बैंक को फ्यूचर में और अच्छे कदम उठाने हैं, क्योंकि देखिए काजा रेशियो 40 पे अगर आ जाता है तो इस कंसिडर्ड वेरी गुड। एक आपने जो सी पॉइंट देख रहे हैं, क्रेडिट टू डिपॉजिट रेशियो, देखिए इन्होंने डिपॉजिट जो इनके पास है उसके जो प्रोपोर्शनेट क्रेडिट देते हैं उसका जो परसेंटेज है वो देखिए हर क्वार्टर में गिर रहा है। इसका मतलब ये हो गया कि कोई एक्सटर्नल सोर्स से पैसा हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लेके ये लोग अभी क्रेडिट नहीं दे रहे हैं, और that is a very good step कि जितनी चादर है उसके अंदर ही यस बैंक काम करने की कोशिश कर रहा है। देखिए लिक्विडिटी कवरेज रेशियो है, ओवरऑल अगर आप देखेंगे ऑन अ एवरेज क्वार्टरली तो इट्स अराउंड 99.6 परसेंट और सितंबर क्वार्टर के लिए ये जो है 105 परसेंट है। It was 114 percent. थोड़ा सा इनका जो लिक्विडिटी कवरेज रेशियो कम हुआ है, लेकिन anything above the hundred is considered very good. So दोस्तों, यस बैंक का जो शेयर है इस न्यूज़ को मॉर्निंग में एक गैप अप ओपनिंग के तौर पे तो थोड़ा सा एब्जॉर्ब किया था, लेकिन उसके बाद चूँकि वॉल्यूम एकदम नहीं था, देखिए टोटल वॉल्यूम आज यस बैंक के काउंटर पे सिर्फ छः करोड़ तीस लाख का हुआ है और लगभग पैंतीस परसेंट डिलीवरी उठी हुई है। सो दोस्तों, जब तक वॉल्यूम नहीं होगा और ये जो पाँच परसेंट का कैप लगा हुआ है ट्रेडिंग के लिए, इसमें क्या है कि जो पंटर्स हैं वो ज़्यादा नहीं आ रहे। इनफैक्ट ये कैपिंग लगाई इसीलिए गई थी कि पंटर्स इस शेयर से दूर रखें। तो देखिए ये शेयर प्राइस के लिए अच्छी भी चीज़ है, लेकिन पंटर्स कभी-कभी शेयर को ऊपर की दिशा में भी ले जाते हैं वॉल्यूम करके, अगर उन्हें 10% का सर्किट लिमिट दिया जाए या 20% का। सो इस फिगर में आपने एनपीए और जीएनपीए की फिगर नहीं देखी है, क्योंकि देखिए ये क्वार्टरली रिजल्ट तो है नहीं, तो वो फिगर आपको क्वार्टरली रिजल्ट्स में आएंगी। देखिए दोस्तों, इस जेस्चर से आप एक चीज़ इन्फ्रेंस निकालिए कि ये जेस्चर ये कहना चाहता है कि चीज़ें जो क्वार्टरली रिजल्ट में है वो अच्छी आने वाली हैं। देखिए जीएनपीए और नेट एनपीए ये तो रिड्यूस होंगी और कंपनी ने काफ़ी कॉस्ट रेशनलाइजेशन की है, अपने खर्चे बहुत कम किए हैं, तो उसका इम्पैक्ट आपको बॉटम लाइन में दिखेगा। देखिए कंपनी की अदर इनकम्स भी बहुत बढ़ेंगी। आपने काफ़ी न्यूज़ देखी होगी पिछले कई दिनों में, मैंने भी कई वीडियो में उसका उल्लेख किया था, जो इन्होंने कई टाई अप किए थे डिफरेंट इंश्योरेंस कंपनीज से, तो उन सब का भी इम्पैक्ट जो है आपको शेयर प्राइस पे दिखेगा। देखिए दोस्तों, आज चूँकि यस बैंक फ्यूचर ऑप्शन में अब नहीं है तो शॉर्ट कवरिंग के तो यहाँ चांसेस रहते नहीं हैं, क्योंकि बाकी बैंक के शेयरों में ये चीज़ें होती हैं। और जो ये फाइव परसेंट का जो ये सर्किट है ये भी थोड़ा सा हिंड्रेंस का काम कर रहा है। लेकिन अब आप मान के चलिए कि यस बैंक का शेयर गिरने वाला नहीं है और रिज़ल्ट आने तक इसमें आप अच्छी खासी तेज़ी देखेंगे। So let's hope for the best, let's keep our finger cross. मेरे समझ से तो चीज़ें अच्छी दिशा में मूव कर रही हैं और क्वार्टरली रिजल्ट भी बहुत अच्छा होना चाहिए। दोस्तों, again I will say you have to see for a figure of 17.5% for any strong bullish move in this counter. Till that time, all the best to you. God bless. Thank you. Jai Hind.